अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप सो क्या आपने मेरी वीडियो से सीखा होगा, टाइप्स ऑफ वेरिएबल्स को जाना होगा और उसकी आपको अंडरस्टैंडिंग हुई होगी। हम यहाँ पे डेफिनेशंस को शॉर्ट करके पढ़ेंगे और हम इनमें डिफ्रेंशिएट वेरिएबल्स में जो डिफरेंस आता है उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। बाइनरी वेरिएबल्स क्या होते हैं और बाइनरी वेरिएबल्स को ही डाइकोटोमस वेरिएबल्स कहा जाता है, जिसमें आउटकम्स जो होते हैं वो येस और नो की सूरत में होते हैं। फॉर एग्जांपल, हमारी the most favourite childhood game, the head and the tail in a coin, win और loss in a football game. And nominal variables जो प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस हो गए हैं, हम दोबारा डिस्कस करते हैं। Group with no rank and order between them. हमने चीज़ों को किसी ऑर्डर के साथ मैनेज नहीं किया, लेकिन उन्हें एक नाम दिया है, किसी भी चीज़ को नाम दिया। जैसा कि हम एग्जांपल लेते हैं एक कि जानदारों को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, animals and plants, and the humans are the same group of the animals. तो हमने दो नाम दिए हैं, दो ग्रुप्स को दो नाम दिए हैं on the on the basis of their qualities. अब आ, हम देखते हैं कि प्लांट्स और एनिमल्स में क्या डिफरेंस है और हम इसको क्यों नाम दे रहे हैं, तो उस हिसाब से हमने नाम दिया। उनकी खसूसियात जो हैं उनको हमने किसी भी ऑर्डर में लेकर नहीं चले, उनको एक तरतीब से नहीं रखा और हमने उसमें एनिमल्स कैटेगरी में ह्यूमंस को भी रख लिया कि animal human is a social animal. तो यहाँ पर भी एग्जांपल्स हैं हमारे पास नॉमिनल वेरिएबल्स की, species name and colours and brands, के कपड़े के ब्रांड्स के कैसे नेम्स हम रख लेते हैं, कैसी कलेक्शंस होती हैं, जूतों के ब्रांड्स के नेम्स होते हैं। कलर्स की बेसिस पे हम कैटेगराइज करते हैं कि रेड शर्ट्स ना हम अपने कैबिन में रखते हैं और हम ब्लैक को ज़्यादा पसंद करते हैं। तो हमने एक ऑर्डर नहीं बनाया होता कि फर्स्ट पे हमने ये चीज़ रखनी है, इसको अंडरस्टैंड करना है, सेकंड पे ये, लेकिन हम उनके कलर की बेसिस पे, उनके नाम की बेसिस पे, उनकी दूसरी खसूसियात को देखते हुए हम उनको एक नाम देते हैं। Ordinal variables, ordinal variables होते हैं group that are ranked in a specific order, जिनको छोटे से बड़े की तरफ रैंक किया जाता है या बड़े से छोटे की तरफ रैंक किया जाता है। एग्जाम्पल्स दी हुई हैं, finishing place in a race, Rating scale response in a survey, हम जो कैटेगराइज करते हैं कि good, excellent, very excellent and satisfied, unsatisfied, disagree, agree, ये जो चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं ये हमारे ordinal वेरिएबल्स होते हैं कि कितना हम अंडरस्टैंड करते हैं कि अगर कोई रिस्पॉन्स कर रहा है तो वो कितना एक्यूरेटली कर सकता है, कितना वो जो है चीज़ को अंडरस्टैंड करके समझ कर कर रहा है, तो ये हेल्प आउट करता है। उसके बाद आ जाते हैं independent variables. Variables you manipulate in the order to affect the outcome of the experiment. जो भी हम रिसर्च कर रहे हैं उनमें independent variable वो होता है जो दूसरे dependent variable पर इम्पैक्ट करता है, जिसमें अगर कोई चेंजेस लाई जाएं तो दूसरे में ऑटोमेटिकली चेंजेस आ जाती हैं। एग्जाम्पल है the amount of salt added in each plant water. Dependent variables को भी साथ ही पढ़ते हैं ताकि हमें बेटर तौर पर अंडरस्टैंडिंग हो। Dependent variable, variable that represent the outcome of the experiment. जैसे कि हमने पहले बात की कि independent variable जिसकी वजह से तब्दीली है dependent variable में, तो independent variable वो है जो मैनिपुलेशन जिसकी की जाती है, जिसको बढ़ाया और कम किया जाता है, जो ख़ुद मुख्तार होता है, जो independent होता है, जो आज़ाद होता है अपने रिस्पॉन्स को शो करने से। और dependent variables वो होते हैं जो हमारे पास रिस्पॉन्स लेकर आते हैं independent variable की मैनिपुलेशन का। फॉर एग्जांपल ए क्लास में फिफ्टीन बच्चे हैं और उन्होंने प्रॉपरली तमाम लेक्चर्स अटेंड किए हैं और वो डिपेंड करता है कि कितना वो सीख पाए हैं इस चीज़ पर कि independent variable है ना कि उनके लेक्चर अटेंड करना और सुनना और उसको परसीव करना, लेकिन उसके आउटकम में जो एग्ज़ाम्स होते हैं और उनके जो ग्रेड्स आते हैं तो वो हमारे पास डिपेंड करता है कि उन्होंने उस लेक्चर्स पे डिपेंड करता है कि उन्होंने उसमें से कितना सीखा, तो हमारा जो आउटकम आएगा, जो रिजल्ट आएगा वो dependent variable होगा ऑन द लेक्चर्स, जो independent variable. यहाँ पे एग्जांपल जो दी है वो पढ़ लेते हैं। Any measurement of plant health and growth, in this case plant height and wilting. Dependent variable कि हम कितना हेल्दी एनवायरनमेंट प्लांट को दे रहे हैं और वो कितना ग्रोथ कर रहा है। ग्रोथ तो इसी चीज़ पे डिपेंड करेगी ना कि कितना हेल्दी उसको एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जा रहा है। control variable क्या होता है? control variable वो वेरिएबल होता है, variable that are the held constant throughout the experiment. जब हम कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं उसके दौरान जो हम जिन चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं या जिन चीज़ों का हमें लगता है कि अफेक्ट आ सकता है, हम उसको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हम अगर विजन का एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो हम प्रॉपर लाइट का अरेंजमेंट कर सकते हैं, तो वो हमारा कंट्रोल्ड वेरिएबल है कि हम एक लिमिटेड लेवल पर रखते हैं लाइट को। Thank you very much for your time. उम्मीद है आपको बेहतर तौर पर समझ आया।